जय जिनेन्द्र दोस्तों, स्वागत है आप सबका Positivity विद REKHA में। आप सब बहुत अच्छे होंगे। थोड़ा सा समय एक अच्छी सोच के लिए, एक अच्छे सकारात्मक विचार के लिए। जल ही जीवन है, जल है तो कल है। बूंद बूंद जल की बचाना है। हम अक्सर ये स्लोगन पढ़ते हैं रास्तों में आते जाते समय, दीवारों पर लिखे हुए, बुक्स में, कहीं भी। पर क्या वास्तव में हम ऐसा मानते हैं? I mean to से, क्या हम सच में पानी की बचत करते हैं? क्या हम कोशिश करते हैं पानी को बर्बाद ना करें, पानी का इस्तेमाल सोच समझ कर करें, बिना जरूरत ऐसे ही पानी ना बहाएं, पानी की वेस्टेज ना होने दें। पानी जो हमारे जिंदा रहने के लिए, हमारे जीवन के लिए बहुत जरूरी है। पानी का ये संकट दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। हम सब इस समस्या से जूझते हैं। अगर एक भी दिन, एक दिन तो बहुत ज्यादा है, यदि एक घंटा भी हमारे घर के नलों में पानी नहीं आता तो हमारी क्या हालत हो जाती है। हमारा पूरा जीवन, हमारे रोज के रूटीन के कार्य, सब कुछ पानी पर डिपेंड है। पानी नहीं होगा तो खाना नहीं बनेगा, पानी नहीं होगा तो बर्तन साफ नहीं होंगे, पानी नहीं होगा तो हम नहा नहीं पाएंगे, पानी नहीं होगा तो ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। तो कहने का अर्थ ये है कि पानी के बिना कुछ नहीं है, जल ही सब कुछ है। तो फिर हम क्यों कोशिश नहीं करते इस खत्म होते हुए जल को या कम होते हुए जल को बचाने की। हमें कोशिश करनी है कि अपने रोज के कामों में जितना जरूरत हो उतना ही पानी इस्तेमाल करने की। और आज है विश्व जल दिवस, तो इस जल दिवस पर हम करते हैं एक छोटी सी कोशिश। हम करेंगे पानी की बचत, जितनी जरूरत उतना प्रयोग, बेवजह बिना मतलब पानी को नहीं बहाएंगे, क्योंकि ये बचा हुआ पानी हमारे आने वाले समय में ही हमारे काम आएगा। बस ज्यादा समय ना लेते हुए और होली की शुभकामनाएं देते हुए आपको मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में। हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए और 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 होली की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी होली।